Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर ब्रिटिशर्स ने इंडिया के अंदर एजुकेशन का शुरुआत कैसे किया, कैसे एजुकेशन बेसिकली फैला इंडिया के अंदर, वो देखते हैं। देखो, सबसे पहली बात, टॉपिक को जरा पढ़ो। Nineteen century Bengal, educational reforms, characteristics and observations. अभी तक जो हम लोगों ने डिस्कस किया वो बेसिकली न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, बुक्स के बारे में थे। उसको एक अलग टॉपिक के हिसाब से अपने दिमाग में स्टोर करके रख लो। अब जो शुरू होगा वो किस प्रकार अंग्रेजों ने एजुकेशन को इंडिया के अंदर फैलाया है उसका डिस्कशन करेंगे। और जब मैं एजुकेशन का बात करती हूँ तो I mean western scientific education. अब ये होता क्या है आगे देखेंगे। देखो, सबसे पहला जो सवाल दिमाग में आना चाहिए कि ब्रिटिशर्स इतने इंटरेस्टेड क्यों थे इंडिया के एजुकेशन में? ब्रिटिशर्स इतना इंडिया के एजुकेशन के बारे में सोच क्यों रहे थे? क्या वो इंडियंस के ऊपर दया खा रहे थे कि यार इंडियंस को पढ़ा देना चाहिए, बेचारे लोग हैं? ऐसा कुछ भी नहीं है। ब्रिटिशर्स ने हमेशा जो भी कुछ किया है वो हमेशा से अपने फायदे के लिए किया है। हम इंडियंस का इस्तेमाल किया है हर वक्त अपने फायदे के लिए, और this is the hardest truth. हम लोगों के साथ हमेशा बुरा ही किया है अंग्रेजों ने। कुछ एक दो चुनिंदा केसेस हो सकते हैं, तो ज़रा ध्यान से समझना। बिल्कुल उसी टॉपिक के साथ हमेशा शुरू करते हैं और यहाँ पे भी यही होगा। सिक्सटीन हंड्रेड्स के दौरान इंग्लैंड की महारानी कौन थी? क्वीन एलिजाबेथ। क्वीन एलिजाबेथ के पास कुछ बिजनेसमैन या मर्चेंट्स जाते हैं और कहते हैं कि क्वीन जी, हमें ना इंडिया जैसी कंट्रीज में जाके बिजनेस करना है, तो क्या हमें परमिशन मिलेगा? क्वीन ने कहा कि ठीक है, परमिशन तो दे देंगे, जाओ इंडिया जैसी कंट्रीज में जाकर बिजनेस करो। बिजनेस को हम ट्रेड भी कहते हैं। जाओ इंडिया जैसी कंट्रीज में जाके ट्रेड करो, लेकिन इससे हमें क्या फायदा होगा? इन्होंने कहा कि हम लोग ट्रेड करेंगे, हम लोग बिजनेस करेंगे, तो जो भी प्रॉफिट होगा उसमें से थोड़ा हिस्सा आपको दे देंगे। तो याद रखना, ये जो कुछ ग्रुप ऑफ अंग्रेजी बिजनेसमैन लोग आए थे, इन्हीं लोगों को बोला जाता है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। ठीक, लेकिन इंग्लैंड में जो क्वीन एलिजाबेथ बैठी है और इनका पूरा का पूरा जो अथॉरिटी बैठा है, इसको बोला जाता है ब्रिटिश सरकार। याद रखना, शुरुआत में ब्रिटिश सरकार इंडिया में रूल नहीं कर रही थी। ब्रिटिश सरकार तो इंग्लैंड के अंदर बैठी हुई है ना। जो इंडिया के अंदर बिजनेस करने लोग आए थे इंग्लैंड से, वो लोग हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। वो लोग कंपनी थे। वो लोग क्या करने आए थे? ट्रेड करने, प्रॉफिट कमाने, ताकि प्रॉफिट कमाएंगे, अपना जेब भरेंगे और कुछ हिस्सा अपने ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे देंगे, क्वीन एलिजाबेथ को दे देंगे।
लेकिन धीरे धीरे इनका मकसद ट्रेड से टेरिटरी पे आ गया। टेरिटरी का मतलब होता है जमीनी हक, जमीनी हक। तो शुरुआत हुआ बिज़नेस से। जब British East India Company India में आई तो शुरुआत था बिज़नेस से, यानी प्रॉफिट कमाने से। लेकिन धीरे धीरे ये मकसद चेंज होता गया और उनका मकसद बन गया कब्जा करना, इंडिया की ज़मीन पर कब्जा करना। ठीक है? तो याद रखना, बिल्कुल यहीं से हम लोगों ने शुरुआत किया है कि 1600s में कुछ लोगों ने परमिशन मांगा क्वीन एलिजाबेथ से कि वो इंडिया में आके ट्रेड करें। उनको परमिशन भी दे दिया गया, वो आके ट्रेड करने लगे, लेकिन धीरे धीरे मकसद टेरिटरी पे आ गया। बट सवाल ये है कि ये तो स्टार्टिंग का इंट्रोडक्शन था, बट इतने धीरे धीरे वो इंटरेस्टेड क्यों होने लगे इंडिया के एजुकेशन में? अब ज़रा ध्यान से समझना। जब British East India Company India के अंदर काम करती थी, काम करती थी, ट्रेड करती थी, कब्जा करने लगी, तो भैया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा कि भाई अब देखो एक कंपनी जैसे होते हैं, कंपनी में कुछ मेंबर्स होते हैं, है ना, कुछ मैनेजर के पोजीशन पे होते हैं, कुछ सीईओ होते हैं, ऐसे होते हैं ना। उसी तरीके से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, तो उसमें भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लेवल के जॉब्स हुआ करते थे, कंपनी में काफ़ी लोग थे। तो तो हुआ क्या कि इन लोगों ने सोचा कि यार जो छोटे छोटे पोस्ट होते हैं, जैसे कि हमारा एक पोस्ट है जहाँ पे बस लेखा जोखा करना है, रिकॉर्ड मेंटेन करना है कि मान लो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हूँ मैं, पूरा है कंपनी, बंगाल से कितना टैक्स मिला, बंगाल के लोगों से, बंगाल के फार्मर्स थे, उसका लेखा जोखा करना है। सपोज तुम्हारा गुजरात से कितना टैक्स मिला, उसका लेखा जोखा करना है। तो अलग अलग रीजन्स से कितना टैक्स आ रहा है, क्या हो रहा है, इसका रिकॉर्डिंग मेंटेन करना है। तो ये कोई बहुत ज़्यादा टफ जॉब तो है नहीं, ये छोटे लेवल पे जॉब है। अब अगर इस छोटे छोटे जॉब के पोजीशंस पे किसी यूरोपियन को रखा जाए, किसी अंग्रेज को रखा जाए, तो अंग्रेज तो काफ़ी सैलरी मांगेंगे। मगर इसी छोटे से पोजीशन पे अगर किसी इंडियन को थोड़ा बहुत नॉलेज दे के अगर बिठा दिया जाए तो सस्ते में काम निपट जाएगा। क्या तुम समझ पाए? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है तो उसके भी तो जॉब के कई पोस्ट है। तो एक जॉब है कि भैया सिर्फ लेखा जोखा संभाल संभालना है, सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड्स मेंटेन करना है। तो ये बहुत ही गिरा हुआ एक जॉब है ना, बहुत छोटा लेवल का एक जॉब है। तो एक बात बताओ, अगर इतने छोटे से जॉब के लिए किसी यूरोपियन को हायर किया जाए, किसी यूरोपियन को इस नौकरी में रखा जाए, अंग्रेज को, तो वो लोग तो काफ़ी सैलरी मांगेंगे। लेकिन अगर इतने से छोटे से जॉब के लिए किसी इंडियन को लगवा दिया जाए, थोड़ा सा नॉलेज वॉलेज प्रोवाइड करके, तो सस्ते में काम निपट जाएगा। और हमेशा से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट माइंडेड थी कि कमाना है पैसा, पैसा कमाना है। तो उन्होंने ये भी पैतरा निकाल दिया कि कैसे करके हम पैसा बचा भी सकते हैं। तो नौकरी, छोटे-छोटे नौकरी पे इंडियंस को अगर रख लिया जाए तो काफ़ी पैसा बचेगा। समझ पा रहे हो? तो शायद इसीलिए उन लोगों ने सोचा कि इंडियंस को थोड़ा बहुत एजुकेट किया जाए, क्योंकि भाई इंडियंस के साथ अगर बातचीत करना है तो उनको इंग्लिश आना चाहिए, क्योंकि हम लोग तो ढीठ है, हम लोग तो हिंदी नहीं सीखेंगे भाई, क्योंकि हमारा इंग्लिश महान, हम लोग हिंदी नहीं सीखेंगे, वो इंडियंस क्या हिंदी जानते हैं, उन लोग को इंग्लिश सीखने दो। तो इन लोग को थोड़ा बहुत इंग्लिश सिखा के नौकरी के अंदर रख लेंगे, फिर ये नौकरी में आ जाएंगे, इनको थोड़ा बहुत पैसा वैसा दे के काम करवा लेंगे। बात समझ में आया? तो सस्ते में काम निपट जाए, इसीलिए इन लोगों ने सोचा कि इंडियंस को पढ़ाया जाए। और क्या कारण हो सकता है? और कई कारण हो सकते हैं। दूसरा कारण जो मैं बता रही हूँ वो ये है कि इंडियंस का ब्रेन वॉश करना था। इंडियंस के माइंड में ये सोच बिठा देना था कि तुम इंडियंस लोग ना बेकार हो एकदम, तुम लोग का नॉलेज, तुम लोगों का जो, आ, पुराने पुराने स्क्रिप्चर्स हैं वहाँ से जो नॉलेज मिलता है, तुम लोग का भाषा, तुम लोग का रहना सहना सब बेकार है। लेकिन हम लोग का अंग्रेज़ों का जो नॉलेज है, अंग्रेज़ों का रहन सहन, अंग्रेज़ों का भाषा सबसे ऊपर है। ये थिंकिंग होता है ना, अगर किसी बच्चे को बचपन से यही बताया जाए कि तुम इंडियन हो ना, तुम बेकार हो, तुम इंडियन हो, तुम बेकार हो, अगर किसी बच्चे को बार बार यही बताया जाए तो बच्चा उस पर बिलीव करने लग जाएगा। इसको हम क्या बोलते हैं? ब्रेन वॉश हो गए हम। मेरा अपना सोचने का क्षमता पूरा लुप्त हो गया, पूरा खो गया, हम लोग दूसरे के सोच को अपने ऊपर हावी कर लिए हैं। तो अंग्रेज यही चाहते थे कि वो इंडियंस को बेसिकली ये यकीन दिला दे कि वो लोग बेकार हैं, ये यकीन दिला दे कि इंडियंस जो इतने आगे बढ़े हैं it is because of the Europeans, वरना इंडियंस का क्या ही हाल होता। बात समझ पा रहे हो? तो बेसिकली अंग्रेज़ों का दो मेन मोटिव था। छोटे छोटे पोजीशंस पे किसी इंडियन को पढ़ा लिखा के बिठा देंगे तो सस्ते में काम निपटेगा, इसलिए इंडिया में एजुकेशन फैला लेते हैं। दूसरी बात, इंडिया में एजुकेशन फैला के लोगों के अंदर हम ये थिंकिंग डलवा दें कि इंडियंस का कल्चर, उठना बैठना, लैंग्वेज, हर चीज़ बेकार है और यूरोपियन सबसे सुपीरियर है, सबसे बेस्ट है। ये थिंकिंग दिमाग में डालने के लिए इन लोगों ने WESTERN EDUCATION को इंडिया के अंदर लाया। बात समझ में आया? तो मोटिव ये था, और भी कई रीजंस हो सकते हैं, लेकिन दो मेन कारण ये था इंडिया के अंदर एजुकेशन लाने का। अंग्रेज इतने मरे जा रहे थे कि इंडिया के अंदर एजुकेशन लाओ, these were the two main reasons behind it. अब याद रखना, ऐसा नहीं है कि अंग्रेज़ों से पहले इंडिया के अंदर एजुकेशन नहीं था, अंग्रेज़ों से पहले भी इंडिया के अंदर एजुकेशन था। जैसे हिंदूज के लिए गुरुकुल हुआ करता था, मुस्लिम्स के लिए मदरसा हुआ करता है ना। तो मदरसे में उर्दू वगैरह इन सब लैंग्वेज में पढ़ाया जाता, गुरुकुल में संस्कृत भाषा वगैरह में पढ़ाया जाता है ना। मतलब जितने भी हिंदूज़ के ओल्ड स्क्रिप्चर्स थे उसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया जाता, मुस्लिम्स के ओल्ड स्क्रिप्चर्स थे उसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया जाता। तो ऐसा नहीं है कि अंग्रेज़ों से पहले एजुकेशन ही नहीं था इंडिया के अंदर, एजुकेशन था, ठीक है। अब कुछ यहाँ पे देखो नाम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना। वॉरेन हेस्टिंग्स ने स्टैब्लिश किया था कैलकटा मदरसा 1781 में, ठीक है। मदरसा जब मैंने कह ही दिया तो इसका मतलब यहाँ पे मुस्लिम जो बच्चे होते थे उनको पढ़ाया जाता था मुस्लिम कानून वगैरह के बारे में। फिर यहाँ पे जोनाथन डनकन, इन्होंने स्टैब्लिश किया था संस्कृत कॉलेज 1792 में, जिसमें संस्कृत जब मैंने लिखे दिया यानी हिंदुओं को पढ़ाया जा रहा है about their old scriptures and all such knowledge. तुम लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि दीदी क्या इंडिया के अंदर हिंदू और मुस्लिम छोड़ के और कोई क्या कम्युनिटी ही नहीं था क्या? कम्युनिटी तो था, छोटे-छोटे लेवल पे बहुत सारे कम्युनिटी थे, लेकिन अंग्रेज़ों ने हमेशा से ही हिंदू और मुस्लिम्स को अलग करने की कोशिश करी है। दिस इज द फैक्ट बेटा। अंग्रेज़ों ने कैलकटा मदरसा खोला जहाँ पे वो मुस्लिम्स को पढ़ाते थे, और यहाँ पे मुस्लिम्स को पढ़ाते वक्त हिंदुओं के बारे में भड़काऊ बातें किए जाते थे कि देखो पूर्वज के समय हमारे हिंदुओं ने किस प्रकार हमारे मुस्लिम भाईजान के ऊपर कितना ज़्यादा बुराई किया है, हिंदू लोग बेकार होते हैं। इसके कारण हिंदुओं के बारे में मुस्लिम्स के दिल में एक, अ, नफ़रत पैदा करते थे। संस्कृत कॉलेज में जो कि जोनाथन डनकन इस्टेब्लिश किया था, यहाँ पर हिंदुओं को मुस्लिम्स के बारे में गलत-गलत बातें बताई जाती थी ताकि हिंदू लोग मुस्लिम से नफरत करने लग जाएं। बेसिकली इन इंस्टीट्यूशंस को खोलने का मेन मकसद था कि यस लोगों को नॉलेज प्रोवाइड करना है, बट कहीं ना कहीं जो अंग्रेज़ हैं उन्होंने अपने डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को यहाँ पे भी अपनाया। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी जो कि ये कहता है कि अंग्रेज़ों ने हमेशा से ही कोशिश करी है हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटीज़ को तोड़ने की। मुस्लिम्स को पढ़ाते वक्त हिंदुओं के बारे में भड़काऊ बातें करते थे, हिंदुओं को पढ़ाते वक्त मुस्लिम्स के बारे में भड़काऊ बातें करते थे, ताकि ये दोनों कम्युनिटी आपस में नफरत करने लग जाए। क्योंकि टूटे हुए लोगों के ऊपर राज करना आसान है। इंडिया अगर टूट जाए तो उसके ऊपर अंग्रेज कब्जा आराम से जमा सकते हैं, क्योंकि अंग्रेज क्या सोचेंगे कि हिंदू मुस्लिम्स को आपस में झगड़ने दो, हम लोग तो यहाँ राज करेंगे। ये उनका मेन मकसद था। लॉर्ड वेलेस्ली ने फोर्ट विलियम कॉलेज स्थापित किया था 1800 में। इसको स्थापित करने का मेन मकसद क्या था? देखो, लॉर्ड वेलेस्ली ने सोचा कि अगर हम इंडिया के ऊपर राज करना चाहते हैं तो हमें इंडियंस के बारे में जानना पड़ेगा। इंडियंस कैसे कल्चर को फॉलो करते हैं, इंडियंस कैसे भाषाओं का यूज़ करते हैं, इंडियंस कैसे आ, रहते हैं, उनका हिस्ट्री क्या था, ये सब नॉलेज जब अंग्रेज़ों के पास होगा तो अंग्रेज़ आराम से कब्जा कर पाएंगे इंडियंस के ऊपर। देखो समझो, हम मोदी जी का बात करते हैं। मोदी जी जब हिंदी में बातचीत करते हैं तो हमें एक कनेक्शन फील होता है कि यार ये हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, जो भी है, समझ पा रहे हो। तो हमें कनेक्शन फील हो पाता है मोदी जी से क्योंकि वो हमारे लैंग्वेज में बात करते हैं, हमारे बारे में समझते हैं, है कि नहीं। तो अंग्रेज़ों ने भी यही सोचा कि अगर हम इंडियंस के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं तो हमें इंडियंस का हिस्ट्री, लैंग्वेज, कल्चर जानना होगा। और इसीलिए लॉर्ड वेलेस्ली ने फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना करी। इस कॉलेज के अंदर अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ों को इंडिया के कल्चर, हिस्ट्री के बारे में पढ़ाया जाता था। इंडिया का कल्चर, हिस्ट्री, बेसिकली इंडियन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दिया जाता था। बात समझ पा रहे हो? तो फोर्ट विलियम कॉलेज क्यों स्थापित हुआ था? Fort William college Lord Wellesley ने 1800 में स्टैब्लिश किया था, जिसका मेन मकसद था कि इंडियंस के बारे में और ज़्यादा नॉलेज अंग्रेज़ों को मिल सके। तो बेसिकली इस कॉलेज के अंदर अंग्रेज़ों को पढ़ाया जाता था इंडियंस के बारे में, अंग्रेज़ों को पढ़ाया जाता था इंडियंस के बारे में। ये बात समझ में आना चाहिए, ठीक है। With this I am ending this video. आगे के वीडियो में हम लोग आगे का पार्ट डिस्कस करेंगे।